ऐसे मैं अमेज़न में देख रहा था Samsung Galaxy Tab S nine F E, price देखो चौवन हज़ार। बताओ, मतलब फ़ैन एडिशन का सैमसंग का टैबलेट का प्राइस ये लोग पचपन हज़ार लगा रहे हैं ऑफर में लगा के। अब पचपन हज़ार में क्या मिल जाएगा मेरे को? अगर मैं आईपैड एयर सर्च करूं, ये देखो पचपन हज़ार में आपको मिल जाता है iPad Air M one chip के साथ। एम वन चिप है, इसका मतलब आठ जी बी रैम है। अब आप समझ लो एप्पल में आठ G B RAM is like too good, right. All day battery life है, गेमिंग बढ़िया होती है। वैसे साठ हज़ार का स्क्रीन है, लेकिन कोई भी गेम खेल सकते हो आप इसमें। बट चक्कर यहाँ पे ये है कि अगर आप इसमें पेंसिल यूज़ करना चाहते हो तो आपको अलग से पेंसिल खरीदना पड़ेगा। और ये जो Samsung Tab S nine F E है, इसमें आपको पेंसिल नहीं खरीदना पड़ेगा। दूसरी बात है कि ये फाइव जी वाला वर्जन का पचपन हज़ार दाम है। ज़रूरत के हिसाब से किसी को अगर फाइव जी चाहिए, पेंसिल भी चाहिए और पचपन हज़ार में चाहिए तो कोई ये ख़रीद सकता है। लेकिन अगर आप प्योर परफॉर्मेंस पे आप जाओगे तो मेरे को नहीं लगता है कि एम वन चिप का बराबरी कर सकेगा जो प्रोसेसर उस टैबलेट में होगा। सबसे पहले पता करते हैं कि इसमें है प्रोसेसर कौन सा। अगर मैं देखूं सिर्फ वाईफाई वर्जन, तो वाईफाई वर्जन इसका अड़तालीस हज़ार रुपये का है। और क्योंकि आप अगर पेंसिल ख़रीदने जाओगे तो दस हज़ार का, बारह हज़ार का तो पेंसिल आता है, तो और ये बढ़ के हो जाता है सिक्सटी फाइव। तो लगभग आप समझ लो कि इधर ही आठ हज़ार इधर हो गया और बारह हज़ार उधर हो गया, बीस हज़ार का डिफरेंस हो जाता है। देखने में नहीं लगता है लेकिन हो जाता है, राइट। अब मैं इस पर प्रोसेसर देखता हूँ कि कौन सा प्रोसेसर है इसमें, उस पर डिपेंड करता है कि क्या ये मैच कर पाएगा इसको। अच्छा, इसमें नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसमें सिक्सटी हर्ट्ज है, एक उसका वो कमी है क्योंकि प्रो लाइनअप में ही सिर्फ एप्पल देता है अपना आपका वन ट्वेंटी हर्ट्ज। अब देखो इसमें बताएगा ही नहीं प्रोसेसर कौन सा है। क्यों नहीं बताएगा पता है? एक्सोनेस होगा इसमें। कहाँ गया प्रोसेसर बताओ भाई, कौन सा प्रोसेसर है बताओ। इतना वेग है किसी टैबलेट में, ब्रेन कौन सा है ये तो बता दो। क्यों नहीं बता रहे भाई? कहीं पे नहीं लिखा हुआ है। कैसे कैसे ये लोग पब्लिश कर देते हैं ऐसा? खोजोगे तो आपको नहीं मिलेगा, देख के लगेगा आपको अरे भाई साहब S nine F E plus this and that, लेकिन है क्या इसमें? कहीं चुपके से लिखा होगा, नहीं तो किसी और वेबसाइट पे देखना पड़ेगा। लॉन्ग बैटरी लाइफ बोल रहा है, सुपर स्मूथ मीडिया बोल रहा है, कलर इसका बहुत अच्छा है, बट उसकी ये सब जान के मैं क्या करूँगा? प्रोसेसर तो बताओ। देख रहे हो आप कितना बड़ा चोर है सैमसंग। नहीं मिला ना मेरे को, अब मेरे को सर्च करना पड़ेगा Samsung Galaxy S nine F E पे मैं सर्च करूँगा, जी एस एम एरेना पे जाऊँगा, यहाँ पे जाने के बाद आपको पता चलेगा, हो गया ना कचड़ा, एक्सोनस थर्टी एटी प्रोसेसर है, समझ गए। तो कंप्रोमाइज़ क्या है कि जो ब्रेन है वो कमज़ोर है। अगर मैं इसको वर्सेस कर दूं एम वन, अब आप देखो ये थर्टीन से कर रहा है इसको भाई, एम वन से करो, ये थर्टीन बायोनिक बीट कर रहा है इस थर्टीन एटी का, एक्सोनस थर्टीन एटीन का। जो एम वन है वो तो उड़ा देगा इसको। अब देखिए यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, ये देख लो, सिंगल कोर परफॉर्मेंस मतलब आधे से भी कम है, मल्टी कोर परफॉर्मेंस <laughs> वन थर्ड है। गीक बेंच फाइव में सात सौ अस्सी है एक्सोनस थर्टी एटी का, एप्पल एम वन का सेवनटीन फोर्टी टू है, मल्टी कोर में दो हज़ार आठ सौ है, छिहत्तर सौ है एप्पल एम वन का। सिंगल कोर का ये फिर से गीक बेंच किया है, गीक बेंच सिक्स का भी बता रहा है। आप देख रहे हो ज़मीन और आसमान का डिफरेंस है। अब बताओ मेरे को ये चीज़ जानने के बाद कि क्या आप एक ऐसा टैबलेट लेना पसंद करोगे जिसका ब्रेन ही कमज़ोर हो, बाकी सब चीज़ सही हो? मतलब बॉडी तो बना लिया लेकिन दिमाग से थोड़ा सा पैदल है, होता ना बहुत हट्टा कट्टा लड़का लेकिन थोड़ा दिमाग से सॉफ्ट है, समझ में नहीं आती बात उसको। क्या आप ऐसा टैबलेट लेना पसंद करोगे या आपको ऑप्शन मिलेगा कि खतरनाक दिमाग वाला लड़का, अच्छी खासी बॉडी है इसकी, ख़राब भी नहीं बोल सकते, एप्पल है, अभी जैसा परफॉर्मेंस दे रहा है वैसा परफॉर्मेंस आपको पाँच साल बाद भी देगा। मेरे पास एक टैबलेट सेवेंथ जनरेशन है, जैसा चलता था ना उस समय लिया हुआ चार साल पहले, वैसा अभी भी चल रहा है। मैंने इसका एक आईपैड एयर लिया हुआ है जो सेकेंड जनरेशन है, अभी भी वैसा ही चल रहा है, कोई डिफरेंस नहीं पता चल रहा है। मेरे पास एक आईपैड प्रो है एम वन वाला, अभी भी वैसा ही चल रहा है, परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस नहीं आया। तो डिसीजन आपका है, पचपन हज़ार लगा के उसमें बहुत सारी फैंसी चीज़ें लोगे या एक सिंपल एम वन वाला आईपैड एयर लोगे। क्योंकि क्या होता है ना कि आप अगर मैकबुक एयर लेने जाओगे ना एम वन वाला, ये लगभग सेम ही चीज़ है, उसी के उसी के बराबर है। क्यों? हाँ, इसमें जगह कम है, ये प्रॉब्लम होगी थोड़ी सी आपको, सिक्सटी फोर जी बी। तो इसमें यू एस बी सी होता है, आप उसमें आराम से वो लगा सकते हो डोंगल और एस एस डी लगा सकते हो। अब ये जो एम वन चिप है ना मैकबुक एयर वाला है, क्योंकि इसमें आठ जी बी रैम है, उसमें भी आठ जी बी रैम है, और उसका दाम लगभग सतहत्तर हज़ार है, to fifty six G B और मैक ओ एस है, इस आईपैड ओ एस है। बहुत ज़्यादा ये नहीं है, जो नॉर्मल एंटरटेनमेंट करना चाहते हैं और थोड़ी वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं उनके लिए ये आईपैड मस्त है, गेमिंग के लिए भी मस्त है। आप इससे अभी भी नॉर्मल बी जी एम आई खेल सकते हो, पता नहीं चलेगा। बताओ मेरे को, अगर आपके पास पचपन हज़ार रुपया होगा तो इन दोनों में से कौन सा खरीदोगे?